Computer tech in Hindi में आपका स्वागत है। मैं mohd faizan। तो चलिए शुरू करते हैं Microsoft Excel 2010।
तो चलिए शुरू करते हैं Microsoft Excel। Excel को ओपन कर लेते हैं। आज के इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं data validation. Data validation क्या होता है? तो data validation होता है कि हम चाहते हैं हमारे इस एरिया में कुछ वैलिड डाटा आए, यानी हम चाहते हैं इस एरिया में गणितीय संख्या ही आए, ABCD कोई फिल ना कर सके इसमें, ठीक है। तो या 25 से 50 के बीच की संख्याएं आए, उसके अलावा कोई और कुछ और ना फिल कर सके, ठीक है। तो ये होता है data validation. मैं इसको बॉर्डर कर लेता हूँ ताकि हमें ध्यान रहे कि कौन सा एरिया है। आउटसाइड बॉर्डर कर लिया है, अब हमें ध्यान रहेगा ये एरिया है। तो हम इस एरिया में data validation लगाना चाहते हैं, इसको सिलेक्ट करेंगे और data validation में जाएंगे। यहाँ से इस पर क्लिक करेंगे या ऊपर आप ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं बिना इसमें जाए। data validation पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ये हमने जो एरिया सिलेक्ट किया हुआ है, यहाँ पर हमें क्या चाहिए, नंबर चाहिए, डेसिमल नंबर चाहिए या कोई लिस्ट, तो अभी हम नहीं समझ रहे हैं। अभी फ़िलहाल हम नंबर को समझते हैं। हमें नंबर चाहिए, हमें चाहिए नंबर्स यहाँ पर बिटवीन यानी बीच के, और not between इनके बीच के नहीं, इक्वल टू यानी बराबर, not equal to हम लिखते हैं ग्रेटर देन। हम बिटवीन लिख लेते हैं, बिटवीन लिख लेते हैं हम 25 से मिनिमम 25 और मैक्सिमम 50, 25 से 50 के बीच की संख्या है। और इसमें एक और चीज़ देखने को आ रही है कि नंबर्स तो हमने यहाँ से यूज़ कर लिया है और बिटवीन बीच की संख्याएँ आएंगी। इनपुट मैसेज, इनपुट मैसेज यानी जब कोई यहाँ पर मैसेज अपने माउस को लाएगा इस एरिया में तो उसको एक मैसेज शो होगा, प्लीज़ टाइप नंबर बिटवीन 25। यहाँ हम डिस्क्रिप्शन में कितना भी बड़ा मैसेज दे सकते हैं, 25 से 50, ठीक है। और आप एरर मैसेज भी दे सकते हैं अगर वो गलत नंबर डाले तो, 25 के बाद जैसे वो 24 डाल देता है तो सॉरी। और यहाँ पर मैसेज दे सकते हैं कितना भी बड़ा, this is a invalid एंट्री, ओके कर देंगे। अब आप जैसे ही इस पर माउस लाएंगे तो ये दिखाएगा प्लीज़ टाइप नंबर, और ये वो डिस्क्रिप्शन जो हमने नीचे लिखा था बिटवीन 25 टू 50। अब हम यहाँ 24 लिख देते हैं तो ये एरर मैसेज आएगा, ये आया sorry this is a invalid entry, ठीक है, रिट्राई। अब आप 25 टाइप कर देते हैं तो 25 एक्सेप्ट हो जाएगा, इसके बीच की भी हो जाएंगी, सब एक्सेप्ट हो जाएंगी। लेकिन अगर आपने यहाँ पर 55 लिखने की कोशिश की तो आप नहीं लिख सकते, ठीक है। तो ये होता है data validation. एक data validation इस तरह से भी हो सकता है कि हमने कुछ नाम लिखा है, राजा मनोज, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी इसको टाइप कर लेता हूँ। अगर ये लिस्ट 5000 लोगों की हो नीचे तक और हम चाहते हैं यहीं से इस जगह से ही हम सबको देख सकें, तो हम data validation का एक यूज़ ये भी कर सकते हैं, टेक्स्ट की हम लिस्ट बना सकते हैं। कैसे? वही data validation में जाएंगे और उसके बाद data validation में जाने के बाद यहाँ सेटिंग्स पर आएंगे, ये तो मैसेज है हम टाइप कर सकते हैं बाद में। लिस्ट में जाएंगे और लिस्ट हमें टाइप करनी है, सोर्स, वो सोर्स मांग रहा है कि किस किस सोर्स की लिस्ट बनानी है। ई हमें F1 से लेकर F5 तक की बनानी है, ये अपने आप आ जाएगा, बस ऐसे सिलेक्ट कर लीजिए और ओके जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर एक ड्रॉप डाउन बटन आने लगेगा जिस एरिया में क्लिक कर रखा होगा, और यहाँ पर वो लिस्ट बन जाएगी। आसानी से आप किसी को भी लिस्ट में से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जब ये लिस्ट ज़्यादा लोगों की होगी, अभी तो 5 है इसलिए आसान दिखाई दे रही है, लेकिन जब ये नीचे तक होगी तब भी ये यहीं से खुल जाया करेगा और यहाँ पर एक छोटी स्क्रॉल बार आने लगेगी, ठीक है। तो ये होता है data validation में लिस्ट बनाना। ये data validation हमने लगा तो ली है, लेकिन अब इसको हटा भी सकते हैं। हम यहाँ से जाएंगे, इसी एरिया में क्लिक करके जाएंगे, data validation में जाएंगे और ये क्लियर ऑल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे तो वो हट जाएगी। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर ड्रॉप डाउन बटन आना बंद हो गया है। आप चाहते हैं इसकी भी वैलिडेशन हट जाए, इसको भी सिलेक्ट करो और data validation में जाओ और यहाँ से भी इसको क्लियर ऑल पर क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे। तो अब यहाँ पर आप 22 भी इंसर्ट करा सकते हैं और ज़्यादा भी। इस तरह से हम data validation हटा भी सकते हैं। data validation के और भी कई सारे यूज़ हैं, हम चाहते हैं ये सब हमने सिलेक्ट किए नंबर्स और इन नंबर्स में हम data validation लगा रहे हैं। हम चाह रहे हैं ये नंबर जो है हमारे होल नंबर पे हम इनमें लगा रहे हैं कि इक्वल टू कितना, 25 के इक्वल जो हो या जो बिटवीन हो, हम बिटवीन लगा रहे हैं, 25 नहीं 35 से 50 के बिटवीन जो होंगे उन पर लगा दिया है हमने इन सबको सिलेक्ट करके। और इसमें हमने पहले से ही नंबर लिख रखे हैं तो इसमें 25 भी आ रहा है, 20 भी आ रहा है। अब हम चाहते हैं हमें वो पता लगे जो इनवैलिड डाटा है, मतलब जो 25 से वो 35 से 50 के अलावा जो है, मतलब उनको 35 से 50 के बीच की संख्याओं को छोड़ के और जो है वो पता लगे। तो उसके लिए यहाँ पर data validation में ही अगर इस तरह से कर लिया है आपने, पहले टाइप कर लिया है, बाद में देखना चाह रहे हैं, तो आप सर्कल इनवैलिड डाटा पर क्लिक करेंगे तो जितना भी इनवैलिड डाटा होगा वो सर्कल हो जाएगा। ये देखिए ये हो गया है। तो इस तरह से इनवैलिड सर्कल डाटा होता है और इसको क्लियर सर्कल कर सकते हैं और वापस सर्कल ला सकते हैं। और वैलिडेशन अगर हटानी होगी तो वो वहीं से हटेगी, ठीक है। तो इस तरह से भी हम यूज़ कर सकते हैं data validation का। ये data validation इस पर लगी हुई है, क्लियर ऑल कर दो, ओके कर दो, अभी आप इस पर सर्कल नहीं ला सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं जब आपने पहले टाइप कर लिया हो। अगर वीडियो में कोई भी परेशानी आ रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं उसको दूर करने की कोशिश करूँगा जितना ज़्यादा हो सकेगा। और data validation के और भी कई यूज़ है, हमने लिस्ट बनाना देखा, नंबर देखा, डेसिमल भी है, टाइम डेट भी है। टाइम डेट का लिखने पड़ेगा, टेबल बनानी पड़ेगा। उसके बाद डेट जैसे हम सिलेक्ट कर लेंगे तो ये डेट पूछेगा कि 25 के बीच की डेट दिखाई दे, 30 के बीच की। जैसे नंबर के साथ हो रहा है वैसे ही सबके साथ होगा, कुछ नहीं करना है, बस आप नंबर के साथ बढ़िया करके प्रैक्टिस कीजिए, बाकी सबके साथ भी आप खुद कर सकेंगे, फिर कोई बड़ी बात नहीं है। आप इसमें एक चीज़ और देख रहे होंगे, टेक्स्ट लेंथ। आप टेक्स्ट लेंथ भी सेट कर सकते हैं कि आपके इस इतने एरिए में कोई 5 अक्षर से ज़्यादा का वर्ड ना लिख पाए, तो आप टेक्स्ट लेंथ भी सेट कर सकते हैं। यहाँ पे जाओ टेक्स्ट लेंथ और जो है बिटवीन 3 to 3 से छोटा ना लिख पाए 3 अक्षर से, और 8 अक्षर से बड़ा ना लिख पाए, ओके, ठीक है। अब यहाँ पर आप FA लिखने की कोशिश करोगे तो वो एरर हो जाएगा, FAD लिखोगे तो वो एक्सेप्ट हो जाएगा, और 8 से ज़्यादा लिखोगे तो वो एरर हो जाएगा, और पूरे 8 लिखोगे गिन के 4 ये हो गए 4 ये हो गए तो वो एक्सेप्ट हो जाएगा इस तरह से। तो आप टेक्स्ट लेंथ भी सेट कर सकते हैं। इस एरिया को सिलेक्ट करेंगे, data validation आप चाहते हैं इनवैलिड डेटा पता लगे तो इसके अंदर इनवैलिड डेटा कैसे पता लगेगा? इनवैलिड डेटा पर सर्कल भी कर रहे हैं लेकिन कुछ इनवैलिड है ही नहीं, क्योंकि हमने इनवैलिड डेटा पहले लिखना था। इनवैलिड डेटा तब सर्कल तब होगा जब हमने पहले लिखकर उसके बाद उस पर वैलिडेशन लगाई होगी। जैसे कि हम अब लगाने वाले हैं कि इन सब नंबर्स में जितने भी बड़े हैं, ग्रेटर देन है 50 से, वो तो वैलिड है, बाकी सब इनवैलिड है। तो अब हम invalid data circle करना चाहते हैं तो सर्कल करेगा, सबको सर्कल कर दिया उसने, बस इसको 65 को छोड़ के, क्योंकि ये 65 से बड़ा है। ठीक है, ये वैलिड है और बाकी सब इनवैलिड है। और इनको क्लियर कर सकते हैं और सबको सिलेक्ट करके हम वैलिडेशन में जाकर इसको क्लियर ऑल कर सकते हैं। मैसेज भी हम दे सकते हैं जैसे मैंने शुरू में दिया था। इसको बंद कर देते हैं। तो यही होता है data validation. मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
पसंद आया हो तो computer tech in hindi को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।